gajar ka halwa खाना है पर खोया नहीं है। आपके इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए आज मैं गाजर के हलवे की ऐसी रेसिपी लाई हूँ जिसे हम बनाएंगे बिना मावा और बिना चीनी के। आज की रेसिपी यदि पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो कढ़ाई में लिया है मैंने थ्री टेबल स्पून घी और इसमें अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट्स के छोटे-छोटे टुकड़े काट कर मैंने इनको अच्छी तरीके से सौटे कर दिया है। आंच हमारा मीडियम है क्योंकि तेज़ आंच पर काजू हमारे जल जाएंगे। तो इनको भुना है मैंने करीबन एक मिनट में और उसके बाद इनको मैंने सेपरेट कर लिया। अब इसी घी में मैं डालने वाली हूँ ग्रेट किए हुए अपने गाजर, जिनको कि मैंने पहले धो लिया गाजर को, छिलका उतारा और फिर ग्रेट कर लिया। गाजर का हलवा बनाने के लिए ना हमें पहले उसको धो लेना चाहिए, उसके बाद ही ग्रेट करना चाहिए, तभी उसका न्यूट्रिशनल वैल्यू जो है वो बना रहता है। अब इसको हम मीडियम फ्लेम पर ग्रेटेड गाजर को अच्छी तरीके से हम भुनेंगे। ऐसा करने से जो होगा गाजर के हलवे का स्वाद अच्छा आएगा और साथ ही साथ जो इसमें पानी होगा वो हमारा ख़त्म हो जाएगा। तो इस केस में जब हम दूध डालने वाले हैं एक लीटर, यहाँ मैंने फुल फैट मिल्क लिया है और ये अच्छी तरीके से हलवे में समा जाएगा। अब इसको मैंने उबलने के लिए हाई फ्लेम पर छोड़ दिया है। तो दोस्तों आप बताएं, आप हलवे में क्या पसंद करते हो, चीनी? ना ना, आज हम बिना चीनी के बनाएंगे। तो यहाँ जैसे ही मेरा दूध होने लगा बॉयल, तो मैंने फ्लेम को कर दिया है कम, मैंने मीडियम कर दिया और इसको मैंने पकने के लिए छोड़ दिया है। करीबन पंद्रह से बीस मिनट के बाद हमारे हलवे में जो हमने दूध डाला था वो सूख गया और हमारा हलवा जो है गाजर I mean अच्छी तरीके से पक गया। अब इसमें मैंने मिल्क मेड डाला है एक टिन, जिसमें कि थ्री एट्टी ग्राम्स होता है मिल्क मेड। इसको मैंने इसमें डाल दिया। मिल्क मेड इसलिए डाला है क्योंकि जैसा कि मैंने पहले कहा था आपको कि हम ना यहाँ चीनी प्रयोग करेंगे और ना ही खोया। तो जब चीनी और खोया ना हो और उसमें हलवा बनाना हो तो मिल्क मेड से बेस्ट ऑप्शन कोई भी नहीं। अब इसमें मैंने जो अपने ड्राई फ्रूट्स फ्राई करके रखे थे उसे डाल दिया और इसको हम तब तक चलाते रहेंगे जब तक कि ये अच्छी तरीके से पक ना जाए। और इसमें मैंने फ्लेवर और कलर के लिए थोड़े से केसर के स्ट्रैंड्स डाले। ये टोटली ऑप्शनल है, इलायची नहीं डाला क्योंकि हलवे में, और वो भी गाजर के हलवे में इलायची का फ्लेवर मुझे पसंद नहीं है। आप चाहें तो ज़रूर ऐड कर सकते हैं। अब हलवे के स्वाद को इन्हेंस करने के लिए यहाँ डाल रही हूँ मैं दो टेबल स्पून घी। जब भी आप कोई भी हलवा बनाएं ना, चाहे वो गाजर का हो, सूजी का हो या आटे का हो या घी का हो, उसमें हलवा बनने के बाद आप यदि उसमें थोड़ा सा घी डाल देना तो हलवे का स्वाद बहुत अच्छा आता है। तो मेरी ये टिप आप ज़रूर ट्राई करें। तो हो गया हमारा गाजर का हलवा तैयार। इसकी मैंने कर दी है प्लेटिंग। इसे आप गर्मा गर्म खाएं या इसे थोड़ा सा ठंडा करके भी खा सकते हैं। उम्मीद है आज की रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक शेयर करना ना भूलें और मेरी बताई हुई रेसिपी यदि आपको पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। बाय बाय दोस्तों, फिर मिलती हूँ।